हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग क्लास 11 का math chapter 6 linear inequalities exercise 6.1 का क्वेश्चन नंबर आज हम लोग 21 देखेंगे। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 21 हम लोग का क्या कह रहा है। Ravi obtained 70 and 75 marks in first two unit test. देखिए रवि क्या करता है, 70 और 75 मार्क्स लाता है टू यूनिट्स में। फर्स्ट यूनिट में मतलब कि दो यूनिट्स होता है तो दो फर्स्ट यूनिट में लाता है 70 और सेकंड में कितना लेके आता है हम लोग का 75 लेके आता है यूनिट। अब देखिए find the minimum marks he should get in the third test to have an average of at least 60 marks. देखिए हम लोग को पूछ रहा है कि जो रवि है उसको थर्ड टेस्ट में कितने मतलब कि मार्क्स लाने होंगे कि जो उसका एवरेज है, एवरेज कितना कम से कम कितना होना चाहिए, 60 होना चाहिए, कम से कम 60 मार्क्स होना चाहिए, मतलब कि या तो 60 के इक्वल हो या 60 से बड़े हो, लेकिन 60 से कम नहीं होना चाहिए। तो हम लोग इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, let marks, let marks obtained by Ravi, कितना रवि इन थर्ड टेस्ट, कितना मान लेते हैं हम लोग को नहीं पता तो x मान लेते हैं, कितना x। अब देखते हैं marks in first and second test, कितना कितना लेके आया फर्स्ट और सेकंड टेस्ट में कितना लेके आया वो 70 और 75। अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन के अनुसार, according to question average. Average हम लोग कैसे निकालते हैं, कोई भी चीज़ दिया रहता है तो हम लोग उनका सम करते हैं और जितना रहता है उससे क्या करते हैं, डिवाइड कर देते हैं। तो सबसे पहले देखिए एवरेज, एवरेज कैसे निकालेंगे यहाँ पे देखते हैं ना, एवरेज ऑफ थर्ड टेस्ट कैसे निकालेंगे यहाँ पे देखिए, हम लोग को तीन unit test हम लोग को दे, तो 70 प्लस 75 प्लस एक्स हो जाएगा। फर्स्ट का, सेकंड का और थर्ड का हम लोग क्या करेंगे, सम कर देंगे। कितना टेस्ट है, तीन, तो हम लोग यहाँ पे थ्री से क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। और ये हम लोग क्या कह रहा है, ये जो एवरेज होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, कम से कम क्या होना चाहिए, 60 होना चाहिए। कम से कम 60 मतलब या तो 60 के बराबर होना चाहिए या 60 से क्या होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए। अब हम लोग क्या करेंगे, इसको यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, थोड़ा सॉल्व कर देते हैं। इसको ऐड करेंगे कितना हो जाएगा हम लोग का, जीरो में फाइव फाइव और सेवन सेवन जा फोर्टीन प्लस एक्स। अब देखिए ये क्या हम लोग का थ्री है, इधर चला जाएगा तो डिवाइड में जाएगा तो मल्टीप्लाई में, ये कितना होगा वन फोर्टी फाइव प्लस एक्स, इसको सॉल्व करेंगे कितना हो जाएगा वन एट्टी। तो एक्स क्या हो जाएगा greater than equal to one eighty. अब देखिए प्लस में one one forty five plus में इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा। अब देखिए यहाँ से वैल्यू फाइंड हो जाएगा हम लोग का एक्स का कितना आ जाएगा यहाँ पे थर्टी फाइव। तो हम लोग का रवि का जो मार्क्स हम लोग कितना होना चाहिए, एटलीस्ट थर्टी फाइव होना चाहिए। तो हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं so Ravi need to score at at least कितना होना चाहिए, 35, तब जाके उसका क्या होगा, हम एवरेज 60 आएगा। सो स्टूडेंट, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.